ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारेधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशीफल यह राशीफल है 29 अगस्त 2023 मंगलवार का दिन है स्रावन महा के शुकलपक्ष की त्रयोड रशीत था चतुर दशीत ही थी रहेगी श्रावन नामक नक्षत्र होगा एवं मकर राशी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा का शुभारंब कर सकते ही राहुकाल जोकी दोपार तीन बजे से शुरू होकर के साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ एवा मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्रेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के नुसर कर सकते ही जोकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी सिंग रासी में वहीं चंद्रमा मकर राशी में, मंगल गरह कन्या राशी में, बुद गरह सिंग राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो की मेस राशी में, शुक्र गरह करक राशी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मेस राशी में, तथा केतु गरह तुला राशी में उसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ साथ नया काम नई जुम्बेदारी इनको मिलने वाली है और जो भी काम इनके द्वारा किया जाएगा उसमें अडिक से अडिक फाइदे का संयोग इनके लिए बन सकता है सूर्योदय सुभा 6 बच के 5 मिनिट पर होगा तथा सूर्यास्त शाम को 6 बच के 49 मिनिट पर होगा चंद्रोदय दिन में 4 बच के 42 मिनिट पर होगा एवं चंद्रमा का आस्त देर रात को 3 बच के 33 मिनिट पर होगा शुब मुहुर्त की यदि हम बात करें तो सुबह नो बजे से लेकर के साड़े दस बजे तक चर का चोग्रिया तथा साड़े दस बजे से दो पहर बारा बजे तक लाप का चोग्रिया और उसके बाद बारा बजे से लेकर के एक बच के तीस मिनिट तक अमरत का चोग्रिया र इस समय आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे तो आपको अधिक से अधिक लाव या फाइदे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी पल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अ आनंद मनोरंजन के कुछ आउसर भी आपको प्राप्त होंगे अपना व्यवहार लचिला रखे अपना पसंदिदा काम निप्टाने की आप योजना बना सकते हैं दूसरों की मदद से किसी काम से जुड़ना आपके लिए फाइदे मन होगा संतोज जनक रहेगा किसी कागच पर हस्ताक्षर करने के पहले उसे अच्छी प्रकार से पढ़ ले बिगड़े काम सुधारने में किसी की मदद करेंगे काम धंडे नोकरी और परिवार के लिहाज से दिन थोड़ा ठीक रहेगा काम में मन लगेगा उत्साहभी आपका बढ़ेगा उपाई के रूप में जिर्वात अच्छे कारियों से होगी अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा जीवन सांथी के साथ आपकी खूब निभेगी और पारिवारी जीवन सुखद रहेगा तन मन और माहुल में कुछ दिनों से चली आरे सुस्ती भी समाप्त होगी ओफिस करिक्षेटर में कोई स्थिति आपकी रुटीन लाइब को बदल सकती है सामाजिक तोर पर आप काफी सक्री रहेंगे लोगों से मुलाकात और प्रसनता होगी आपकी मदद या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बारी की से ध्यान देंगे आर्थिक मामलों के लिए दिन अच्छा है अधूरे काम समय पर निपट जाएंगे जीवन के प्रती नजरिया आपका बदला हो रहेगा कोई प्रेम प्रसंग या नया काम आपका शुरू हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में यदि आप आटे का दान करेंगे तो आपका देंट शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की तीन होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की कन्फ्यूजन और गलत फेमी की स्तिती से आप बाहर निकल सकते हैं कुछ नया करने का उसर मिलेगा सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आज आ सकते हैं आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी आज आप पूरी तरह व्याभारिक और संतुलित रहने की कोशिश करेंगे इसका असर आपके नजदी की लोगों पर पड़ेगा व्यावसाय के मामलों में सफलता मिलेगी कोई पुराना करजा यदी चल रहा है तो तो वो समाप्त हो जाएगा आज आप संतुष्टी महसूस करेंगे डामपत्य जीवन आपका सुखद रहेगा आपका व्याभार पार्टनर को परिशान या दुखी कर सकता है व्यापारिक जवाबदारी और प्रतिस परदा में जल्द बाजी से नुकसान हो सकता है उपाई मन की बाते किसी को पता नहीं चलने देंगे राज की बात उजागर नहीं करेंगे पैसो से जुड़ी खुश खबरी आपको मिल सकती है या किसी मामले में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है धैरे रखे अपनी बात और बातचीत के तरीकों पर नियंतरन रखे इससे करके बोले अपनी इच्छा से आप किसी की मदद कर सकते हैं आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फाइदा भी होगा आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का डर या संसय उत्पन हो सकता है चुट-पुट लेकिन आप उसका समाधान भी निकाल लेंगे उपाई के रूप में यदि आप मा दुरगा के मंदर में कोई भी पुषप चड़ाएंगे लाल फूल या पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियन की जो की एक होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की जो भी काम सामने आये उसे निप्ताते चले आये दूसरों से बैधड़क मदद मांग ले आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके अपनी रचनात्मक्त योगताओं के कारण आप सभी से अलग रहेंगे कोई दोस्त आपको परशा रिकावट या परेशानी आ सकती है और मांसिक तनाव का सामना भी आपको करना पड़ेगा कुछ कारियों में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा और उपाई के रूप में एक धूब बत्ती यदि अपने घर के मंदिर में जलाएंगे तो आपका दिन्ट शुफलदाई अफिस का कोई विवाद निप्टाने की कोशिश आप कर सकते हैं करिक्षित्र पर आपको परिवर्तन करने का आउसर प्राप्त होगा नकारत्मिक इस्तिती को सुधारने के लिए अच्छा समय है आपका ध्यान घर परिवार पर बना रहेगा परिवार के कुछ मामले सुल ज जरूरी हो जाएगा कोई भी फेसला करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्चे करे आपके विचारों में मजबुती आएगी अपने मन की हर बात कहने के प्रति आप उच्छुक रहेंगे आज आपको धीमी और साब बात करना अच्छा रहेगा उप इसले में एक आपको संदेश प्राप्त भी होगा और आपका सम्मान बढ़ेगा और कोई ऐसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयोग किया जाएगा आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आप पढ़ जाएंगे पैसो का कोई मामला यदी चल रहा है तो वह सुलज जाएगा जो आज आप बात करेंगे उसमें किसी भी प्रकार का कोई संकोच न करे अपनी सेहत पर ध्यान दे हर ज जला या बातों के कारण आपका कंफूजन बढ़ सकता है ओफिस में आप अपने किसी बड़े आदमी से उलजने का पूरा मन भी बना सकते हैं और साथ के लोगों से बात करनी का तरीका आपको ठीक रखना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर म यदि आप पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियन के जो की चार होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को समाधान हसी मजाक में ही निप्टा लें कि महनत कम है परिनाम आपका दिल खुश कर देगा व्यापार अच्छा चलेगा जीवन सांती की सेहत पर आपको ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा और आपका भागिशाल होगी जो आपके लिए महत्व पूर्ण रहेंगे बादचीत करने का कोई नया तरीका आप निकाल लेंगे और आर्थिक लाप का रास्ता भी आपका बन जाएगा जो चल रहा है उसे चलने दे आपका कोई बड़ा फाइडा होने वाला है आपका ध्यान पैसों के हिसाब कित अब हम बात करते हैं मकर राशी की जो लोग आपका विरोध करनी की कोशिश करेंगे वो आपके सामने थोड़े कमजोर हो जाएगे इससे आपको अपनी बात पर टिके रहने का आउसर मिल पाएगा अब बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे मानसिक सुस्ती भी आपकी आपको कोई ऐसा काम या नोकरी मिल सकती है जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रखेगी दिन आपके लिए अच्छा है परिवार या प्रेमी जनों के साथ कोई अन्बन हो सकती है और उसका समाधान भी आपको प्राप्त हो जाएगा और उससे अच्छा मुका मिलेगा पैसो अब हम बात करते हैं कुमपराशी की कोई राज की बात आपको पता चल सकती है और आपके मन में अचानक कोई ऐसे विचार उत्पन होंगे जो आपको फाइदा देंगे जाएगा उधार पैसा आप चुका सकते हैं और बड़े तथा खास लोगों से आपकी मुलाकात होगी उपाई के रूप में एक नारियल यदि आप भगवान हनुवान जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका बात करते हैं मीन राशी की कोई खास बात आपको पता चल ज आएगी व्यावसा या नोकरी के कुछ कामों में आप भागशाली साबित होगे कुछ दोस्तों और परीचेतों से आप चरचा करेंगे आगे चल करके आपको ही फाइडा होगा कुछ महतुपुर्ण लोगों से आपकी महतुपुर्ण चरचा होगी मुलाकात होगी उनसे उसके भी अच्छे परिनाम आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में तामबे के लोटे से भगवान शंकर जी को जल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा और आपका भागिशाली अंक जोकी नौ होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंका हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्स जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद